बहुत जोर से भाग रहा था सर देखे भाग रहा था सब आदमी पूरा। हमको लगता था कि बहुत नज़दीक से।
नमस्कार, मैं विवेकानंद और आप देख रहे हैं News4Nation. एक बड़ी खबर बताने के लिए हम हाजिर हुए हैं। दरअसल बिहार में 2016 से शराबबंदी कानून लागू है। छह सालों बाद भी धरातल पर शराबबंदी कानून का वो हनक नहीं दिखता है। हर जगह शराब की सप्लाई और शराब का निर्माण धड़ल्ले से जारी है। इसी कड़ी में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बड़ा फैसला लिया है। अब शराबियों, शराब कारोबारियों और जो शराब बनाने वाले लोग हैं उन पर निगरानी के लिए नीतीश सरकार ने Helicopter को उतार दिया है। आज से Helicopter ने उड़ान भी भरा। Helicopter में जो मद्य निषेध विभाग के अधिकारी होते हैं वो अधिकारी जाकर के शराब जहां निर्माण हो रहा था आकाश से देखे हैं। तो यह खबर हम सबसे पहले आपको बता रहे हैं किस तरीके से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने Helicopter को लगा दिया है। शराबबंदी कानून फेल होता देख मुख्यमंत्री ने यह कदम उठाया है और आज से इसकी शुरुआत भी हो गई है। खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार patna एयरपोर्ट पर Helicopter को देखने गए और अधिकारियों से उन्होंने बात की। जो जानकारी है कि यह Helicopter चार सीटर Helicopter है, वो आप तस्वीरों में भी देख रहे हैं कि बाजाबता एक न्यू Helicopter यानी कि नए Helicopter को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार शराबबंदी कानून सफल बनाने को लेकर के मैदान में उतारा है। सर, इस Helicopter पर मद्य निषेध विभाग की जो टीम है, patna की टीम, उस टीम ने पहली दफा उड़ान भरा और patna गंगा नदी और सोन नदी के किनारों पर जाकर के बाजाबता देखा किस तरीके से शराब का निर्माण हो रहा है। इसके बाद इसके बाद डीएम और एसपी को इसके बारे में जानकारी दी गई और वहां पर छापेमारी कराई गई है। यह खबर निकल करके सामने आ रही है। तो आज से आज से अब आकाश से भी निगरानी होगी कि शराब कहाँ शराब बन रहा है या फिर शराब की सप्लाई कैसे हो रही है। इन तमाम बातों पर अब Helicopter से निगरानी होगी और आज से इसकी शुरुआत हो गई है। दरअसल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने यह कदम तब उठाया जब ड्रोन से ड्रोन से निगरानी की जाने लगी। इसके बाद कहीं ना कहीं प्रशासन को सफलता मिली कि इस तरीके से नदी किनारे शराब का निर्माण हो रहा था, बड़े पैमाने पर शराब की भट्टियां थीं और वहां तक पुलिस नहीं पहुंच पा रही थी या फिर पुलिस की मिली भगत से शराब का निर्माण हो रहा था। जब ड्रोन को इस कैमरे ड्रोन को इस काम में लगाया गया, इसके बाद कई बड़े शराब भट्टी या शराब के जो जहां पर शराब का निर्माण हो रहा था उसमें उस, उसे ध्वस्त करने में पुलिस को सफलता मिली। इसके बाद नीतीश कुमार ने सोचा कि निश्चित तौर पर अगर हम आकाश से निगरानी करेंगे तो इसे यह ज़्यादा कारगर होगा। लिहाजा सरकार ने निर्णय लिया कि इस काम में Helicopter को लगाइए। मुख्यमंत्री ने विभाग के जो प्रधान सचिव, अपर मुख्य सचिव हैं के के पाठक, उनको यह जिम्मेदारी दी और आज Helicopter patna में है। patna एयरपोर्ट से वो उड़ान भरा और कई जगहों पर जाकर के देखा किस तरीके से नदी किनारे शराब की भट्टियां संचालित हैं। और जब तस्वीर कैमरे में तस्वीर कैद हुआ, इसके बाद वह तस्वीर स्थानीय जो प्रशासन है, डीएम और एसपी हैं, उनको जानकारी दी गई और इसके बाद उस पर कार्रवाई भी हुई है। तो पहली दफे बिहार में शराब सप्लायरों या फिर शराब कारोबारियों की पहचान के लिए, वहां की तस्वीर लाने के लिए Helicopter को लगाया गया है। तो आप तस्वीर देखिए किस तरीके से Helicopter में जो मद्य निषेध विभाग की टीम है वो उड़ान भर रही है। अधिक अपडेट्स के लिए देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।